हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी के इस चैनल पे। इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षक मंडल रायपुर द्वारा शैक्षणिक सत्र 2021-22 जनवरी माह में जारी किए गए आपका असाइनमेंट नंबर सिक्स लेकर आए हैं। यह आपके कक्षा दसवीं और विषय इंग्लिश का असाइनमेंट है। इस असाइनमेंट के सभी प्रश्नों के आंसर आपके बुक से लिए गए हैं, कोई भी आंसर आपके बुक से बाहर का नहीं है। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो नीचे लिखे सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबा दें, जिससे आपको आने वाली हर एक सब्जेक्ट के असाइनमेंट आसानी से प्राप्त हो सके। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पहला क्या पूछा गया है, answer the following question in about hundred words. Hundred word में इस क्वेश्चन को लिखना है, इसके आंसर लिखना है। और देखिए तीन मार्क्स के हैं सिर्फ, और इसको बोल दिया गया हंड्रेड वर्ड्स लिखने के लिए। क्या बोला गया है, क्या लिखने के लिए बोला गया है इसमें, write about the three generation of narrator family who had relentless passion of being a writer. Writer की फैमिली के बारे में लिखना है, उनके तीनों जनरेशन के बारे में लिखना है। तीनों जनरेशन के बारे में लिखेंगे तो तीन अंक के हैं। और देखिए इसमें हंड्रेड वर्ड्स लिखना है, तो आप इसमें अपने बुक से अपने बुक से उसमें से लिख सकते हैं, बुक के जिसमें से दिया गया है नरेटर के फैमिली वाला इंड्योरिंग स्क्रिप्ट के बारे में, इसमें इंड्योरिंग स्क्रिप्ट के लेसन से लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा इसका आंसर, इसे लिख लेंगे। Daddy was the freelance writer contributing short story of Tamil magazine and script, इसको लिख लेंगे। पैराग्राफ देखिए ये लिख लेंगे, और आपका लिखने का मन है तो आप बुक से आप देख सकते हैं, कुछ पैराग्राफ देख के भी लिख सकते हैं। ये तीन ही अंक है, लेकिन हंड्रेड वर्ड्स लिखना है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू क्या लिखा गया है, write a paragraph of on global warming on the basis of given hints. देखिए इन पांच हिंट्स के अनुसार आपको ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर पैराग्राफ लिखना है। ओके, तो लिख लेंगे। देखिए पहले लिख लेंगे, ये हो जाएगा इसका आंसर ग्लोबल वार्मिंग के बारे में। Since the industrial revolution due to emission of green gases, okay, the global annual temperature has rise the average temperature. यहाँ पे आ जाएगा, ये पहला पार्ट आ जाएगा, the rise the average temperature. Okay, उसके बाद इस सभी पैराग्राफ, सभी लाइनों को आप अच्छे से लिख लेंगे। सब इस पूरे पैराग्राफ में ये पांचों क्या है पॉइंट आपके दिए हुए हैं। ओके, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोला गया है, read the passage carefully and answer the following question any four. Any four बोला गया है, कोई भी चार, पाँच में से कोई चार क्वेश्चन को आप लिखिए। ओके, टोटल चार अंक हैं, पहले इसको पढ़ लेंगे। ओके, पैसेज को पढ़ लेंगे, उसके बाद ये चार पांच क्वेश्चन दिए गए हैं, पांच में से कोई एक लिखना है। तो मैंने यहाँ आपके लिए पांचों क्वेश्चन सॉल्व कर दिए हैं, इसमें से कोई चार आप लिख सकते हैं। ये हो जाएगा पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे का आंसर, और लास्ट वाले पांचवें का आंसर हो जाएगा। तो इसमें से कोई चार लिख लेंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोला गया है, match the column A with column B. इस कॉलम ए को कॉलम बी के साथ क्या करना है, मैच करना है। तो इसको आप मैच कर लेंगे अपने, जब आप, आप आंसर शीट बनाएंगे उसमें मैच कर लेंगे। देखिए पहला का क्या हो जाएगा, आई एम सो वीक, मैं बहुत कमज़ोर हूँ, that's I can not walk, इसलिए मैं चल नहीं सकता। तो देखिए इसका हो जाएगा आंसर लिख लेंगे, पहले का आंसर हो जाएगा दूसरा। उसी प्रकार दूसरे का आंसर देखेंगे, we had not eaten anything, तो दूसरे का आंसर हो जाएगा पहले वाला point, so I went to snacks bar, इस प्रकार देख लेंगे। और ये तीसरे का आंसर हो जाएगा पांचवा, तीसरा का आंसर हो जाएगा ये पाँचवें वाला, और चौथे का आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, चौथे का आंसर थर्ड वाला, और पाँचवें का आंसर हो जाएगा चौथे वाला। तो इस प्रकार मैच कर लेंगे, पहले का दूसरे में मैच होगा, दूसरे का पहले मैच होगा, तीसरे का पाँचवें मैच होगा, और चौथे का तीसरे में, और लास्ट वाले पाँचवें का चौथे में। इस प्रकार इनको क्या करके मैच करके लिखेंगे, ये हो जाएगा इसका आंसर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोला गया है, यू आर राज या राजेश्वरी, तुम राज हो या राजेश्वरी हो, स्टूडेंट ऑफ क्लास एक्स, दसवीं class, higher secondary school Korba, write up application to your principal for transfer and character certificate. क्या लिखना है आपको, ट्रांसफर या और कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए एप्लीकेशन लिखना है। तो लिख देंगे, सिंपल सा है, आंसर डाल के to the principal higher secondary school Korba, subject डाल के लिखेंगे an application transfer and character certificate. इसके बाद इसको पूरा लिख देंगे। फिर लास्ट में योर ऑबिडेंटली अपना नाम लिखेंगे, अपना नाम नहीं लिखेंगे, यहाँ राज बोला गया है तो राज लिखेंगे, और लड़की है तो Rajeshwari, class X, thank you, date लिख लेंगे। ये हो जाएगा आपके पाँचवें का आंसर। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें, और अन्य सब्जेक्ट या असाइनमेंट देखने के लिए आप डायरेक्ट जाके मेरे चैनल पे देख सकते हैं। Thank you so much.